नमस्कार, मैं हूँ अंजलि और आप देख रहे हैं आरपीएस समाचार। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से।
कौन था उमेश पाल प्रयागराज में जिसकी कर दी गई हत्या? पढ़े राजू पाल और अतीक की अदावत की पूरी कहानी। प्रयागराज में शुक्रवार की शाम उमेश पाल की सरेआम हत्या ने पूरे इलाके को दहला दिया। इस हत्याकांड का सीधा आरोप जेल में बंद बाहुबली पूर्व सांसद अतीक अहमद पर लगा है। हत्याकांड के बाद अतीक के दो बेटे को पुलिस ने उठा भी लिया है। आखिर कौन है उमेश पाल? उनकी हत्या क्यों आ, उसकी हत्या में क्यों आ रहा है प्रतीक अहमद का नाम? और इसका विधायक राजू पाल मर्डर केस का क्या है नाता? आइए जानते हैं पूरी कहानी। दरअसल इस हत्याकांड की जड़ को समझने के लिए 19 साल पहले 2000 में शुरू हुई उस कहानी को समझना ज़रूरी है। तब राजू पाल ने पूर्व सांसद अतीक अहमद की सत्ता को शहर पश्चिमी में राजू पाल ने चुनौती दी थी। अतीक अहमद के सांसद चुने जाने के बाद खाली हुई शहर पश्चिमी विधानसभा सीट पर नवंबर 2004 में हुए उपचुनाव में राजू पाल ने अतीक के भाई खालिद अजीम उर्फ़ अशरफ को हराकर विधायकी तो जीत ली, लेकिन ऐसी अदावत छिड़ी की राजू पाल को जान गंवाकर उसकी कीमत चुकानी पड़ी। 25 जनवरी 2005 को धूमनगंज में चारों तरफ़ से घेर कर राजू पाल को गोलियों से छलनी कर दिया गया। इस हमले में संदीप यादव और देवीलाल भी मारे गए। पुलिस सीबीसी आईडी और फिर आखिर में सीबीआई ने जाँच की। सीबीआई ने पूर्व सांसद अतीक, उनके भाई अशरफ समेत दस के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल किया है। अतीक अहमदाबाद जेल तो अशरफ बरेली जेल में बंद है। दोनों पर धूमनगंज में दोनों दोनों पर धूमनगंज में दोहरे हत्याकांड समेत कई संगीन मामले हैं। उमेश ने मरते दम तक निभाई राजू से दोस्ती। पूर्व विधायक राजू पाल की हत्या के बाद उमेश एकमात्र ऐसा गवाह था जो अकेले ही अतीक के खिलाफ मोर्चा संभाला था। राजू पाल हत्याकांड से जुड़े गवाह बैकफुट पर आ गए थे। उनकी पत्नी पूजा पाल ने भी सत्ता बदल दी, लेकिन उमेश नहीं डरा। 2005 से लेकर 2023 तक उमेश अकेले ही अतीक अहमद से मोर्चा ले रहा था। उमेश ने मरते दम तक राजू पाल से दोस्ती निभाई। अठारह साल बाद 24 फरवरी 2023 को राजू पाल की तरह उमेश पाल को सरेआम गोलियों से भून दिया गया। यह वारदात तब हुई जब उसके अपहरण केस में अतीक के खिलाफ तेज़ी से बहस चल रही थी। छह हफ्तों में फैसला आने वाला था।
खबरों में अब तक लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए आरपीएस समाचार।